हेलो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो हमारा आज का ये मॉडल 20 फीट बाय 35 फीट के अंदर होने वाला है, जिसमें आपको देखने को मिलने वाला है two master bedroom, one kitchen, one living room, one dining room, porch area और सेपरेट टॉयलेट बाथरूम और स्टेयरकेस जो कि घर के बाहर दिए गए हमने। तो फिर चलिए हमारा आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ से एंटर करते हैं, आप कहीं से भी आके यहाँ से एंटर करते हैं, एंटर करते ही आपको यहाँ पे ये थ्री स्टेप्स देखने को मिल जाते हैं। थ्री स्टेप्स के बाद यहाँ पे बैक साइड पे आपको ये पोर्च एरिया देखने को मिलने वाला है। पोर्च एरिया के बाद यहाँ पे हमने बाहरी स्टेयरकेस दी गई है और यहाँ पे बाहर हमने छोटा सा स्मॉल टॉयलेट बाथरूम दिया गया है। तो फिर चलिए अब इंटीरियर का बताने से पहले मैं आपको पूरा डिस्ट्रीब्यूशन बता देता हूँ और चारों तरफ से मॉडल हमारा एक बार दिखा देता हूँ हमारा मॉडल किस तरह से आज का बनाया हुआ है। तो फ्रंट साइड आपने देख ली, फ्रंट साइड का एलिवेशन जो होने वाला है वो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। लेफ्ट साइड की बात करते हैं, लेफ्ट साइड पे आपको कुछ windows, three windows plus one ventilator यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बैक साइड पे आपको one window plus two ventilator देखने को मिलने वाला है और राइट साइड पे आप यहाँ पे थ्री विंडोज देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए अब मैं आपको इस मॉडल का डिस्ट्रीब्यूशन दिखा देता हूँ कि इस मॉडल को हमने किस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। तो जैसे ही आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे जो मॉडल होने वाला है यह हमारा 20 बाय 35 फीट का होने वाला है। यहाँ से आपका एंट्रेंस होता है, एंटर होते ही आपको 9 feet by 11, 11 feet 7 inch by 9 feet में आपको ये पोर्च एरिया देखने को मिल जाता है। और उसके ठीक लेफ्ट साइड में हमने इस पोर्शन में स्टेयरकेस को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। इसके साइज आपको 9 feet 1 inch by 4 feet 9 inch में आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ से आपका डोर का एंट्रेंस होने वाला है। डोर का एंटर होते ही आपको लिविंग रूम देखने को मिल जाता है। इसके साइज आपको 12 feet 4 inch by 9 feet 5 inch यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपका किचन होने वाला है। किचन की size 5 feet 8 inch by 9 feet 5 inch हमने दी गई है। फिर उसके बाद बैक साइड पे आपको ये पोर्शन आपका डाइनिंग रूम होने वाला है। इसके size 8 feet 11 inch 6 feet देखने को मिल जाती है। बैक साइड पे आपको टू बेडरूम देखने को मिलने वाला है। लेफ्ट साइड पे यहाँ से आपका एंट्रेंस होने वाला है, ये फर्स्ट बेडरूम होने वाला है। इस साइड इसकी size 9 feet 1 inch by 7 feet 7 inch हमने यहाँ पे रखी गई है। और यहाँ पे जो बाथरूम होने वाला है उसकी साइज आपको 4 feet 1 inch by 4 feet 1 inch by 6 feet यहाँ पे देखने को मिल जाती है। फिर यहाँ से राइट साइड पे ये कॉर्नर में आपको ये सेकंड बेडरूम देखने को मिल जाता है। दोनों ही बेडरूम हमारे मास्टर बेडरूम होने वाले हैं। फर्स्ट बेडरूम की साइज आपको 8 feet 11 by 7 feet 7 inch देखने को मिल जाती है और सेकंड बेडरूम की साइज आपको यहाँ पे 4 feet 6 inch by 6 feet यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाली है। तो चलिए अब मैं आपको इस मॉडल का थ्री डी लुक दिखा देता हूँ कि थ्री डी में हमारा मॉडल किस तरह से आपको देखने को मिलने वाला है। तो फिर जैसे ही आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैं आपको इसका अभी सेक्शन दिखा देता हूँ कि इसका सेक्शन हमने किस तरह से यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। तो जैसे ही आप यहाँ से एंटर करते हैं, ये आपका पोर्च एरिया हो गया। यहाँ से एंटर करने के बाद लेफ्ट साइड पे ये स्टेयरकेस है और स्टेयरकेस के ठीक यहाँ पे बैक साइड पे आपको यहाँ पे कंबाइंड टॉयलेट बाथरूम देखने को मिलने वाला है। ये आउटसाइड पोर्शन का हमने रखा गया है और उसके बाद यहाँ से डोर होने वाला है। यहाँ से डोर से एंटर करते ही आप आने वाले हैं इस लिविंग रूम में। ये लिविंग रूम का लुक जो है वो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। मैं आपको एक बार पॉज करके दिखा देता हूँ कि इसका लिविंग कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। फिर उसके साथ फ्रंट साइड पे हमने यहाँ पे किचन दिया गया है। ये किचन की साइज़ जो है वो मैंने आपको बता दी गई है और इसका लुक जो है वो कुछ इस तरह से आप यहाँ पे रेफ्रिजरेटर रख सकते हैं और ये जो है इसका लुक कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। और ठीक यहाँ से आपका एंट्रेंस होने वाला है, ये आपका डाइनिंग रूम होने वाला है। डाइनिंग रूम का कुछ लुक है इस तरह से और यहाँ पे हमने विंडो दिया गया है। उसके ठीक बैक साइड पे यहाँ पे आपको ये फ़र्स्ट मास्टर बेडरूम देखने को मिल जाता है। ये मास्टर बेडरूम के साथ हमने टॉयलेट बाथरूम अटैच दिया गया है। फ्रंट में ये ये कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पे इस साइड से आपका एंट्रेंस होने वाला है। यहाँ से एंटर करते ही आप ये सेकंड बेडरूम में एंट्रेंस हो जाते हैं और इसका जो है कंबाइंड टॉयलेट बाथरूम कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलने वाला है। तो मैं इस मॉडल को एक बार टॉप साइड से आपको दिखा देता हूँ कि ये है कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलने वाला है। तो चलिए अब मैं आपको इस मॉडल की कॉस्टिंग के साथ बता देता हूँ कि इस मॉडल को बनाने के लिए आपको कितना कॉस्ट लग सकता है। मतलब मैं आपको अप्रॉक्स ही बताने वाला हूँ। फिर जैसे हमारा कैलकुलेटर ओपन करते हैं, जैसे आप देख रहे हैं हमारा जो मॉडल होने वाला है twenty feet by thirty five feet का होने वाला है, मीन्स हमारा टोटल 700 square feet का होने वाला है। तो अभी जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट चालू है, मतलब लगभग महाराष्ट्र के आसपास यहाँ पे आपको मिल जाती है 1400 इंटू सेवन हंड्रेड, तो मतलब नाइन लाख एटी थाउज़ेंड के आसपास अप्रॉक्स में आपको कॉस्टिंग बता रहा हूँ, इसके आसपास आपका घर का कंस्ट्रक्शन कॉस्ट जा सकता है। तो फिर ये था हमारा आज का मॉडल, और अगर आपको हमारे मॉडल और ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम home design related video daily लाते रहते हैं। तो फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching ShreeV Home Plan.